हेलो फ्रेंड्स, वेलकम में यूटूब चैनल आफिसेल वैब लर्न दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम वर्डप्रेस वैब साइट की स्पीड को इंक्रेस करें तो जो हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सस्क्राइब कर लिजे ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकरिसन आपको मिलता रहे है तो आएए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हम उस प्लगिन को एक्टिवेट करेंगे जिस प्लगिन रिंगे थूँ, हम अपनी वर्डप्रेस वैब साइट को आप्टिमाईज करेंगे तो इसके लिए हम एक प्लगिन डाउनलोड करना है, 10 web booster इस प्लगिन यह मैंने ओल्लेडी डाउनलोड किया हुआ है और इसको हम एक्टिवेट करेंगे तो अभी हमारा यह प्लगिन एक्टिवेट हो गया है और जैसे प्लगिन हमारा एक्टिवेट हो जाएगा यहां पर साइन अप एंड करेक्ट करने के लिए गाएगा तो इसको आप अपने गूगल अकाउंट से जासे जिस मेल एड़ी से आपका सरवर है आप उस मेल एड़ी से लोगिन करना होगा आपको दोस्तो अभी हमारा यह front page optimize हो रहा है उसके बाद हमारे page की जो new score है यह new speed है वो हमाँ यहां पर सह हो जाएगी तो इसके लिए भी हमें दो से तीन मेल अभी वेट करना होगा तो दोस्तों जब हमारा front end page optimize होजाएगा तो हमें ऐसा कुछ score हमें यह आपे देखने के लिए मिलेगा यानि पहले जो score था हमारे mobile score 58 था ठीक है और loading time हमारा 7.2 second था यानि अब जो हो गया हमारा score 93 हो गया है और loading time हो गया 1.4 second था ठीक है और mobile score पहले 58 था यानि अब हो गया हमारा 71 mobile पे है और desktop पे अब हमारा desktop score हो गया है 99 तो अब इसके लिए हम करेंगे या यानि अब जो हमारी mobile की speed आ है वो हमारी 71 और desktop पे है 99 तो अब हम फिर से चैक करते हैं इसके लिए दोस्तों अब हम चैक करते हैं कि हमारा स्पीड है कितना इंक्रीज हुआ है तो इसके लिए हम पेज स्पीड इंसाइट पे जाएंगे और हम पर हम इसकी स्पीड चैक करते हैं पहले जो हमारी mobile पे स्पीड थी 49 थी और desktop पे 92 थी तो अब चैक करते हैं कि कितना हमारा वेबसाइट का इंक्रीज हुआ है तो अब जो हमारे mobile की स्पीड है 78 है और desktop पे हमारी website की स्पीड है अब यह सर्च कर रहा है 98 तो दोस्तों आप इस plugin को यूज कर सकते हैं इस plugin का result काफी अच्छा है और जो भी आपका unuse JSS CS है और यह आपको कुछ image optimize भी कर देता है तो यह जो plugin है यह बिल्कुल free है और चाहे तो आप इसका paid version भी ले सकते हैं ठीक है और इसमें आप कम से कम 10 website भी आप इसमें add कर सकते हैं और इसमें आप एक पेज करके आप को optimize भी कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो गर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए कमेंट कीजिए शेयर कीजिए और बैल एकन दबा लिजिए ताकि आने वाली वीडियो का notification आपको मिलता रहे है मिलते है नेक्स्ट वीडियो में